तो फिलहाल आपकर ये रहे हैं, आप भावनाओं की मिठास और आसपास की मिठास के बीच मुकाबला ख़डा कर रहे हैं। आसपास मिठास तब तक नहीं आईगी, जब तक हुनर नहो, प्रतिभा नहो, अब रिष्टा एक मेहनत का काम है, आपको इसे बनाना पड़ता है, आपको इसे संभालना पड़ता है, इसके कई पहलू हैं। मैं बस आपको आपकी तकनीक को अपग्रेड करने को कह रहा हूँ, ताकि आप सेल्फ स्टार्ट बन जाएं। ये वो जवाब है जिसकी मुझे ज़रूरत है, क्या हम प्यार के साहरे जी सकते हैं, बिना ज्यादा पैसो के, या क्या पैसा ज़रूरी है, और उसके बाद हम प्यार भी खोच सकते हैं, जब भी हम ऐसा कर पाएं, अगर मिले तो. जिसे आप मैं कहते हैं, अभी वो एक शरीर है, कुछ मात्रा में विचार या धरनाएं वगेरा सब हैं, या जो भी? हम इसी आयाम पर ठिके रहेंगे, अगर आप दूसरे आयाम पर आपने हैं, तो मैं आपको समझ नहीं पाएं। हैं, सवाल ये नहीं है कि इसे किसने ट्रिगर किया, बात बस ये है, किसी और की वज़े से या चीज की वज़े से आप भावनाओं की ये खास मिठास महसूस करने लगे, जो उस वक्त इतनी कीमती हो गई, आपने किटनी का वादा कर दिया, उस एक पल में, क्योंकि वो मिठ इतनी माइने रखती थी, कि असल में हिंदी में वो कुछ कहते हैं, क्या, गुर्दा या ऐसा कुछ, क्या है वो, वो क्या है, यही बात बड़े जबर्दस तरीके से कहते हैं, तो उस पल में मैं अपने किटनी निकाल कर आपको दे देना चाहता हूं, पर बाल नहीं, उतना स ठीक है, तो असल में ये भावनाओं की मिठास है, मिठास का मतलब ये है, देखे, अगर शरीर मिठास से भर जाता है, तो हमें से सेहत कहेंगे, आप स्वस्थ महसूस करते हैं, क्योंकि शरीर में ये खास मिठास है, मन्धूरता है, मिठास सुखद हैं, ना, आप किसी चीज इसको sweet कहते हैं, क्योंकि आप कहते हैं, और वो कितनी sweet है, क्योंकि वो आपके लिए हस्मुख है, आपके लिए, आपके अनुभव में वो हस्मुख है, तो आप कहते हैं, ये sweet है, तो अगर आपका शरीर सुखद हो जाए, तो हम इसे सेहत कहेंगे, अगर ये बहुत जादा तो आप इसे खुशी कहते हैं। आपकी भावनाइं सुखध हो गई, आप इसे प्यार कहते हैं। ये बहुत ज़ादा सुखध हो गई, अब आप इसे करुणा कहते हैं। अगर ये थोड़ी बहुत सुख़द सिर्फ एक ही इंसान के लिए हैं, तो हम इसे जुनून कहते हैं, ये बहुत जादा ही मधुर हो गई, तो हम इसे करुना कहते हैं, अब आप कुछ इस तरह की स्वीटनेस महसूस करते हैं, पेड़ों के साथ, हवा के साथ, जिसमें आप सा मनंद कहते हैं, अगर आपके चारों और का माहौल सुखद हो जाए, तो उसे हम सफलता कहते हैं, तो फिलहाल आपकर ये रहे हैं, आप भावनाओं की मिठास और आसपास की मिठास के बीच मुकाबला ख़ड़ा कर रहे हैं, आसपास मिठास पैदा करने के लिए हमें कई ता तक, कोई हुनर नहों, कोई प्रतिभा नहों, एक खास तरीके का मैनेज्मेंट नहों, इसमें कई चीज़े हैं, लेकिन, शरीर का सुखद होना, नं मन में मिठास होना, भावनाओं की मिठास और आपकी ओरजाओं का सुखद होना, 100% आपकी बनाई हुई चीज होनी तो अगर इसकी कमान आपके हाथों में है, तो आप इसे हमेशा बहुत ज़ादा मीठा रखेंगे. आपका मन, आपकी भावना, आपका शरीर, सब कुछ, आप इसी तरह रखेंगे. तब ये सारे संघर्ष आपके लिए कोई माइने भी नहीं रखेंगे. ये एक आयाम है, पैसा बाहरी हालातों को आसान बनाने का एक साधन है, प्यार भीतरी मिठास पैदा करने का एक साधन है. लेकिन मैं कह रहा हूँ कि अंदर की मिठास या बाहर की मिठास दूरों में समय लगता है उस मिठास को बनने में. बाहर की मिठास को समय, उर्जा, कोशिश, चीज़ें चाहिए होती है जैसे एक रिष्टे को देख बाल की जरूरत होती है आपको उसे वक्त देना पड़ता है देखिए वो एक अलग चीज़ है मैं यही फर्क बताने की कोशिश कर रहा हूँ देखिए, प्यार वो है जो आपके भीतर होता है यह आपके दिल की मिठास है रिष्टा कभी-कभी यह मेहनत का काम होता है ओ जब मैं प्यार की बात करता हूँ तो मैं आध्यात्मिक बात नहीं कर रहा है यह सब रिष्टे के बारे में है नहीं मैं कोई आध्यात्मिक बात नहीं कर रहा हूँ, इसमें कुछ भी आध्यात्मिक नहीं है, ये भावना है देखे अभी इस समय आप मुस्कुरा रहे हैं क्या ये आध्यात्मिक है? ये बस एक आम मुस्कान है? आध्यात्मिक आया मैं नहीं समझता, मैं पूरा तो आपको उसे समझना नहीं है, क्योंकि आपको उसे वो नाम भी नहीं देना है, मैं बस ये कह रहा हूँ, अगर आपका शरीर सुखद महसूस कर रहा है, आप स्वस्थ और बढ़िया महसूस करेंगे, अगर आपका मन सुखद महसूस कर रहा है, तो आप शांत और खुश महस तो आप इसे आध्यात्मिक और गएर आध्यात्मिक बकवास क्यों कहना चाहते हैं? ऐसी कोई चीज नहीं होती. तो अभी आप यहाँ बैठे हैं, आपके भावनाएं बड़ी स्वीट हैं. किसी चीज या किसी और के लिए नहीं, आप बस यहाँ बैठे हैं, भावनाएं स्व पलता है. आपको इसे बनाना पड़ता है, इसे संभालना पड़ता है, इसके कई पहलों हैं. खेर हो सकता है, दूसरा इंसान भी आपके बाहरी हालतों को देख रहा हो, ठीक है? वो सिर्फ आपके दिल के मिठास को नहीं देख रहे हैं. वो इसे भी देख रहे हैं कि आपने गुर्दे वाली चीज होती है, तो शायद थोड़ा बहुत वो उसे पार कर जाएं, पर इसका मतलब यह नहीं है कि वो इससे पूरी तरह मुक्त है, नहीं, यह हमेशा शामिल होता है, भहुत तिक चीज़ें शामिल होती हैं, है की नहीं? यह मिठास, अपने प्यार को क्या कहा? दिल की मिठास आपकी भावना की मिठास मेरी भावना की मिठास अगर यह दो-तीन लोगों के साथ हो तो यह दो-तीन चीज़ों के साथ नहीं हो सकती, यह सिर्फ आपके भीतर हो सकती है एक ठीक है यह सिर्फ आपके भीतर होती है गर यह मेरे अंदर होती है नहीं नहीं, तीन लोग इसे पैदा कर रहे होते हैं हो सकता है तीन लोग इसे पैदा कर रहे हो मैं आपसे पूँछता हूँ, आप धक्के से start होने वाली मशीन بنना चाहते हैं या self start machine ? Self start यानि आपकी sweetness आपके द्वारा चालो होने वाली चीज होनी चाहिए अगर आप इसे share करना चाहें तो share कर सकते हैं आप इसे share नहीं करना चाहते हैं आप मत कीजिए पर आपको sweet रहना चाहिए, आपको अपने लिए न कि किसी और के लिए देखे प्यार किसी दूसरे के बारे में नहीं है, यह आपके जिन्दा होने की sweetness है, यह न? क्या यह महत्वपूर नहीं है? दूसरे लोगों रिष्टो जैसी चीजों के बारे में भूल जाहिए लेकिन क्या यह महत्वपूर नहीं है, अगर आप यहाँ बैठे हैं? आप अपने ही सुभाहों में सुखद हैं, आपको सुखद बनाने के लिए किसी और को आपको कौँच कर उकसाने की जरूरत नहीं है अभी आप कह रहे हैं कि तीन लोगों को आकर मुझे उकसाना पड़ेगा मुझे सुखद बनाने के लिए, बड़ी खराब मशीन है आपको पुरानी अमबैस्डर्स याद हैं हमेशा उन्हें धलान पर पार्क किया जाता था क्योंकि सुखद आपको धक्का देना पड़ता था अब सारी कार्ड्स सेल्फ स्टार्ट हैं सुधार आया, तक्निकी सुधार है की नहीं मैं आपसे सिर्फ आपको आपकी तकनिक अपग्रेड करने के लिए कह रहा हूँ ताकि आप सेल्फ स्टार्ट हो जाएं जब आप सुबह उठें तो आप खुशी और प्यार से भरे हूँ अगर कोई आया तो हम शेयर करेंगे, कोई नहीं आया, हम तब भी बढ़ियें